राम मंदिर का मसला सुलजने का नाम नहीं ले रहा है रोज एक नई कड़ी इस मामले में जुरती नजर आ रही है अब लालु यादव के बड़े बेटे और बिहार के पूर्फ स्वास्थ मंत्री तेज प्रताप यादव ने राम मंदिर निर्मान को लेकर बड़ा बयान दिय नालंदा में एक रैली को संबोधित करते हुए तेज प्रताप यादव ने कहा कि देश में राम मंदिर हम बनवाएंगे तब ही RSS और BJP का खात्मा होगा तेज प्रताप ने BJP को धोका देने वाली पार्टी करार देते हुए कहा कि केंदर में RGD की सरकार आने पर बहै आयोध्या में राम मंदिर बनवाएंगे और RSS तथा BJP को जड़ से उखार फैकेंगे साथ ही उन्होंने कहा कि BJP ने राम मंदिर को मुद्दा बना कर हमेशा लोगों को ठगने का काम किया है उन्होंने कहा कि राम मंदिर का निर्मान होने के बाद BJP के पास कोई मुद्दा नहीं बचेगा उन्होंने कहा कि राम मंदिर का निर्मान प्रतेग धर्म के लोगों द्वारा एक एक इंट लगा कर किया जाएगा